मैं मत्तु केवट मैं आज आपको भिन की सवाल हल करना बता रहा हूं तो हमें यहां करना क्या है कि भिन की जोड़ियां दी गई है उसकी बीच में एक चौखट बना हुआ है और उसकी जोखट में हमें छोटा बड़ा और बराबर का निशान क्या करना है समझ करके यह हमें लगाना है जैसे देखिए हमारा पहला इसमें प्रश्न है तीन बटे साथ है यह प्रश्न संग्रा उनिस की सवाल है तीन बटे साथ और यह बीच में डिबबा दिया गया है और यह यहां भी तीन बटे साथ है अब देखिए इस सवाल में हमें छोटा बड़ा या बराबर का निशान लगाना है तो देखिए बच्चों तीन बट्टे साथ और यहां भी तीन बट्टे साथ है अर्थात यह दोनों भी निसमान है तो यहां हमें बराबर का निशान लगाना होगा इस तरह से इसका उतराएगा अब इस सवाल करमांक दो को देखिए सवाल करमांक दो क्या करना है तीन बट्टे आठ है और यहां हमें चौकट बना हुआ है और इसके बाद है दो बट्टे आठ तो यहां हमें ध्यांस देखना है ये तीन बट्टे आठ है ये दो बट्टे आठ है दोनों भिन्नों का हर क्या है तो समान है तो यहां हमें देखना है कि इसका अंस तीन है और इसका अंस दो है अर्थात इसका पहले भिन्न का अंस जो है बड़ा है तो हमें परिभाशा ग्याद है कि जिस भिन का अंस बड़ा होता है वह भिन बड़ा होता है तो हमें यहां इस तरह से निसान लगाना है कि यह तीन बटे आठ बड़ा है और दो बटे आठ चोटा है सवाल देखिए सवाल करमांग तीन है हमें आरा सवाल करमांग तीन है दो बटे ग्यारा और एह चोखट है दस बटे ग्यारा तो यहां हमें समझना है बच्चों के देखिए इसके दोनों के हर क्या है समान है अब इस पहले सवाल को हमने लगाया और यहां हमें पता चला कि जिस भिन का अंस बड़ा होता है वो भिन बड़ी होती है या जिस भिन का अंस छोटा होता है वो भिन छोटी होती है अब इसक बट्टे 11 जो है इसका हर बड़ा है इसका अंस बड़ा है तो यह भिन बड़ी होगी और हर समान है यहां निशान हमें इस तरह से लगाना है सवाल करमांग 4 को देखिए सवाल करमांग 4 क्या है पांच बट्टे 15 यहां कोश्टक है 10 बट्टे 30 है तो यहां देखेंगे बच्चों हम दोनों भिन का हर जो है यहां आशमान है हर क्या है यहां हर असमान है हर जो है यह समान नहीं है तो इनके दोनों के हर को हम क्या करेंगे पहले समान करेंगे यहां तीस है और यहां पंदरा है यह तीस को बराबर करने के लिए पंदरा में हम दो का गुड़ा करेंगे तब वो हर समान होगा तो हम करेंगे क्या पहले भिन में पहली भिन जो है पांच बटे पंदरा में दो का गुड़ा उपर और दो का गुड़ा नीचे करेंगे तो य ये हो जाएगा 10 और ये हो जाएगा 30 तो इस तरह से भी भिन हो जाएगी 10 बटे 30 बराबर 10 बटे 30 अर्थात इस चोखट में बराबर का निशान लगाएंगे जब हम इनकी भारों को ये 10 बटे 30 और ये भी 10 बटे 30 हो जाएगी तो इभीन क्या हो जाएगी समान हो जाएगा दोनों का हर समान होगा तो इस चोखट में हमें बराबर का निशान लगाना होगा इसके हर को हमें क्या करना होगा समान करना होगा हर को समान करने के लिए 5 में 2 का गुड़ा करे 10 हो गया और 15 में 2 का गुड़ा किये 30 ह तो 5 बटे 15 को भी हमने क्या किया दूसरे भिन के बराबर बना दिया तो पहला भिन भी हो गई 10 बटे 30 और दूसरी भिन भी हो गई 10 बटे 30 तो यहां हमें क्या करना होगा इस तरह से बराबर का निशान चौखट में लगाना होगा सवाल कर्मांग पांच को देखिए बच्चों पहला भिन है पांच बटे आठ और दूसरा है नौ बटे आठ तो यहां हमें दिखाई दे रहा है कि यह दोनों भिनों का अंस जो है समान है जब भिनों का अंस समान होता है तो हमें परिभासा ग्यात है कि जिस भिन का हर बड़ा होता है वह भिन छोटी होती है तो यहां देखिए बच्चों पांच बटे नौ में इसका हर जो है यह बड़ा है तो यह भिन जो क्या होगी छोटी होगी इसमें पांच बटे आठ जो यह भिन बड़ी होगी हमें परिभाशा ग्यात है कि समानांस वाले भिनों में जिस भिन का हर बड़ा होता है वह भिन छोटा होता है तो इसका हर जो है यहां नौ है यहां आठ यह बड़ा है और यह नौ छोटा है यहां भी देखिए इन दोनो भिन्नों का अंस क्या है समान है समान अंस वाले भिन्नों की परिभासा हम जानते हैं कि जिस भिन्न का हर छोटा होगा वह भिन बड़ी होगी या इसको हम उल्टा भी बोल सकते हैं कि जिस भिन का हर बड़ा होगा वह भिन छोटा होगा तो इसका हर बड़ा है तो यह 4 बटे 11 जो है यह छोटी भिन है और यह 4 बटे 7 जो है बड़ी भिन है तो यहां हम इस तरह से निशान लगाएंगे साथ नंबर की शवाल देखिए 10 बट्टे 11 और चौकट है 10 बट्टे 13 तो हमें ये दोनों भिन्नों का आंस जो है समान है यहां भी 10 है यहां भी 10 है तो हमें यहां परिभाशा ग्यात है कि जिस भिन्न का हर जो है बड़ा होता है वो भिन छोटी होती तो यहां देखिए इसका हर 13 है इसका 11 है तो यह 10 बटे 11 जो है यह बड़ा होगा और यह 10 बटे 13 जो है यह छोटी भिन होगी तो इस तरह से हमें यह पाश्चानना है इसे हम उल्टा भी बोल सकते हैं कि जिस भिन का हर छोटा होगा वह भिन बड़ी होग या जिस भिन का हर बड़ा होगा वह भिन छोटी होगी तो इस तरह से हमें इन सवालों को ध्यान से लगाना है करमान काट में देखिए एक बट्टे पांच अब चाओ खट में हमें भरना है यहां है एक बट्टे नौ तो यह दोनों भिनों का आंस समान होता है तो जिस भिन का हर जो है बड़ा होता है वह भिन छोटी होती है तो इसका देखिए हर जो है यह बड़ा है नौ है इसलिए एक बट्टे नौ छोटा है और एक बट्टे पांच यह जो है बड़ा है इस तरह से हम निशान लगाएंगे सावाल करमांक 9 को देखिए बच्चों 5 बटे 6 आँव यहां कोश्टक है एक बटे 8 तो यह दोनु भिन को ध्यान से देखेंगे तो यहां 5 बटे 6 है यहां 1 बटे 8 है अभी इसका हर 6 है और इसका 8 है और इसका 5 अंसा है इसका एक अंस है तो ये आसमान भिन है तो बच्चों हमें इस सवाल को समझने के लिए पहले इसके हर को हमें समान करना पड़ेगा तो हर को समान करने के लिए एक उधारन है जिसे हम तीरिय गुड़ा करके लगाते हैं देखिए इस सवाल को मैं समझा रहा हूँ पहला भिन है पांच बट्टे छै पांच बट्टे छै में देखिए ये पांच बट्टे छै पहले भिन में दूसरे भिन का जो हर है वो उपर नीचे इस तरह से गुणा कर देते हैं इस eight का मैंने गुड़ा कर दिया तो यह हो गया आठ पंचे 40 और यह हो गया 8 छैंग 48 तो इस भिन का मान आ गया 40 बटे 40 इसी तरह से अब दूसरे भिन का मान निकालने के लिए 1 बटे eight का मान निकालने के लिए समहर करने के लिए एक बट्टे आठ पहले भिन्न का जो हर है उपर नीचे दोनों भिन्नों में गुड़ा करने पर 6 एक कम 6 और 8 छेंग 48 तो अब देखिए 5 बट्टे 6 का मान क्या मिल गया हमें 40 बट्टे 48 और 6 बट्टे 48 अब हमें ध्यान देना होगा कि 40 बट्टे 48 हो गया और 6 बट्टे 48 हो गया अब दोनों भिन्नों का क्या हो गया बच्चों यहां हर जो है यह समान हो गया दोनों भिन्नों का हर जो है समान हो गया अब यहां देखेंगे यह बड़ा है यह 40 है और यह 6 है तो हमें यहां समझना है कि जिस भिन्न का अंस बड़ा होता है वो भिन्न बड़ी होती है यहां हमें इसका सूत्र समझना है कि सम हर भिन्नों में जिस भिन्न का आंस बड़ा होता है वह भिन्न बड़ी होती है तो यहां यह 40 है अर्थात यह 40 बड़ा है 6 से तो हमें यहां इस भिन्न का मान मिल गया 5 बट्टे 6 जो है ये 5 बट्टे 6 भिन जो है 1 बट्टे 8 से क्या है बड़ी है तो हमें यहां मिल गया कि 5 बट्टे 6 जो है बड़ा है एक बट्टे 8 से इस तरह से हमें ये आसमान भिन्नों को लगाना है अब बच्चों इस सवाल को देखिए पांच बटे बारा और एक बटे शे ये दोनों आ समान भिन है तो हम करेंगे क्या पहले इनके हर को समान करेंगे और हर को समान करने के लिए हम दोनों भिनों में हर से उपर नीशे क्या करेंगे तीरिय गुड़ा करके जैसे देखिए पहला भिन है पांच बटे बारा और इसको हम पांच बटे बारा गुड़े दूसरे भिन का हर उपर नीशे गुड़ा कर देंगे ये देखिए छे पंचे तीस हो गया और ये बारा पंचे साथ बारा छेंग बहत्तर हो गया ये ये तीस बटे बहत्तर इस भिन का मान निकलाया पहले भिन का अब दूसरे भिन को भी हमें समहर बनाने के लिए एक बटे छे है ये अब एक बटे छे में पहले भिन का हर जो है उपर नीचे ऐसे लिख करके गुड़ा कर देंगे अब देखिए बारा एक कम बारा हो गया और ये बारा छेंग बहत्तर हो गया अब देखिए पहले भिन का मान हो गया तीस बटे बहत्तर और दूसरे भिन का मान हो गया बारा बटे 72 तो इस तरह से यदि हम यहां लिखते हैं तीस बटे 72 और यह बारा बटे 72 अब देखिए अब दोनों भिन्नों का हर जो है समान हो गया यह 72 यहां भी है 72 यहां भी है अब हमें सूत्र तो याद है कि समहर भिन्नों में जिस भिन्न का अंस जो है बड़ा होता है वह भिन्न बड़ा होता है तो देखिए यह 30 बटे 12 जो है इसका अंस जो है बड़ा है तो यह भिन्न बड़ी होगी इस तरह से यहां ऐसे निसान लगा देंगे अर्थात इस भिन्न का जो यह 5 बटे 12 जो है यह 5 बटे 12 बड़ा है एक बटे 6 से इस तरह से हम निसान लगा लेंगे तो जीन भिन्नों का आंसा और हर अंसा और हर अलग अलग होगा तो उसको क्या करेंगे हम लगाने के लिए हर को पहले समहर भिन्न में परिवर्टित कर लेंगे